Hello everyone, welcome to PCB Baba channel. PCB Baba channel के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं 24 मार्च के करंट अफेयर्स को। 24 मार्च के करंट अफेयर्स को देखने से पहले हम कुछ दो तीन चीज़ों को जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस। विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे, जिसको मनाया जाता है इक्कीस मार्च को। वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे या फिर विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस को हम ट्वेंटी वन ट्राइसोमी बोलते हैं। ट्वेंटी वन ट्राइसोमी क्यों बोलते हैं? क्योंकि आपको पता होगा मनुष्य में क्रोमोसोम होते हैं टोटल 46 या फिर कह सकते हैं 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं टोटल। तो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम में जो ट्वेंटी फर्स्ट पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है उसमें क्या होता है कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड हो जाता है, जिसके कारण होता है वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम दिवस या फिर विश्व विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस उसे हो जाता है। याद रखिए twenty first pair of twenty first pair के क्रोमोसोम पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड होने के कारण यह डाउन सिंड्रोम होता है। तो इसी के कारण इसको ट्वेंटी फर्स्ट ट्राइसोमी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट पेयर पे एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड हुआ है और ट्वेंटी फर्स्ट पेयर पे एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड होने के कारण इसको ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ही मनाया जाता है। तो ट्वेंटी फर्स्ट जो है ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसके कारण यहाँ पर आपको जो भी जगह मिलेगा, जो भी चीज़ें मिलेंगी वो ट्वेंटी फर्स्ट से रिलेटेड मिलेंगी। इसके अलावा जो विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस इस बार हुआ उसमें जो है जो उसका थीम था इस बार का वह क्या था? वह था हैश कनेक्ट। क्या था दोस्तों? Hash connect. तो ये विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें। आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे। 18 मार्च को मनाया जाता है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे या फिर हम कह सकते हैं आयुध निर्माण दिवस। आयुध का अर्थ क्या होता है? आयुध का अर्थ होता है ऐसी जगह जहाँ पर हथियार, गोला बारूद तथा बंदूकें बनती हैं, तो उस जगह को कहा जाता है आयुध आयुध निर्माण दिवस। देखिए आयुध निर्माण दिवस या फिर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे ये 18 मार्च को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 18 मार्च 1801 को कोलकाता में ओपन हुई थी पहली ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, जिसके कारण यह 18 मार्च को ही मनाया जाता है। इसलिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे 18 मार्च को ही होता है। उसके अलावा विश्व कठपुतली दिवस जिसको कहते हैं world puppetry day, world puppetry day जो है वह ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को मनाया जाता है। आपको मालूम हो कि राजस्थान में कठपुतली के खेल बहुत सारे खेले जाते हैं या फिर कठपुतली के बहुत सारे लोकमंच भी होते हैं, जिसकी वजह से यह बहुत ही फेमस है भारत में और इसके याद में विश्व कठपुतली दिवस मनाया जाता है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। इसके बाद आगे चलते हैं ट्वेंटी फोर्थ मार्च के करंट अफेयर्स पे। Question number one, bringing government and people closer के लेखक कौन है? A M Ramachandran, B Neeraj Gyanendran, C Rashid Ahmed या फिर डी विनीत सिंह। तो इसमें से सही आंसर जो है वह है ए एम रामचंद्रन। इसका सही आंसर ए है। उसके अलावा आपको मैं बता दूं एम रामचंद्रन जो हैं वह एक्स रिटायर्ड या फिर रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर भी रह चुके हैं। तो आगे चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर। यहाँ पर लिखा है योगीराज बाबा गंभीरनाथ प्रेक्षागृह व सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस जिले में किया गया? तो इसका जो सही आंसर है वह है गोरखपुर। तो गोरखपुर में किया गया है प्रेक्षागृह व सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन।
प्रेक्षागृह को इंग्लिश में बोला जाता है ऑडिटोरियम और सांस्कृतिक केंद्र को बोला जाता है कल्चरल सेंटर। तो कल्चरल सेंटर एंड ऑडिटोरियम का क्या किया गया है? उद्घाटन किया गया है कहाँ पर? गोरखपुर में। उसके अलावा उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। उत्तर प्रदेश में एक धरा पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, किशन मल्या किशन कल्याण मिशन भी शुरू किया गया है। उत्तर प्रदेश में विरासत योजना भी शुरू हुई है। उत्तर प्रदेश में शक्ति पोर्टल भी शुरू हुई है जो किसानों से रिलेटेड है। उत्तर प्रदेश में अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना भी शुरू हुई है जो धसान नदी के ऊपर है। और उसके अलावा उत्तर प्रदेश में पथ प्रदर्शक तथा अभ्युदय योजना भी शुरू हुई है जिसके तहत फ्री कोचिंग दी जाती है लोगों को। उसके अलावा उद्यम सारथी मोबाइल ऐप भी शुरू हुई है जो इंटरप्रेन्योर से रिलेटेड है। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के कानपुर में पहला चमड़ा पार्क भी बना हुआ है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर लिखा है कौन सा देश मध्य पूर्व में बेल्जियम, फ्रांस और जापान के साथ एक the group Arabian sea warfare exercise आयोजित करेगा। तो ये आयोजित करने वाला देश कौन सा है? आयोजित करने वाला देश है अमेरिका। अमेरिका के साथ हम लोग भी युद्ध अभ्यास करते हैं या फिर भारत भी युद्ध अभ्यास करता है। पहला युद्ध अभ्यास जो अमेरिका के साथ भारत करता है उसका नाम ही युद्ध अभ्यास है। दूसरा जो है वह है कोप इंडिया, तीसरा है टाइगर ट्रियम्फ और चौथा है मालाबार एक्सरसाइज। हालांकि मालाबार एक्सरसाइज में चार कंट्री, चार कंट्री शामिल होती हैं और चार कंट्रियों को मिलाकर कहा जाता है क्वाड, या फिर कह सकते हैं मालाबार एक्सरसाइज में क्वाड कंट्री, क्वाड कंट्री क्या है ये शामिल होती हैं। क्वाड कंट्री में चार कंट्री शामिल है, वो कौन कौन सी हैं? पहला तो भारत है और दूसरा अमेरिका है और तीसरा जो है वह है ऑस्ट्रेलिया, तीसरा है ऑस्ट्रेलिया और चौथा जो है वो कौन है? वो है जापान, चौथा है जापान दोस्तों। तो यहाँ पर भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान ये चारों मिलकर करते हैं मालाबार एक्सरसाइज। तो इसमें भारत और अमेरिका भी है जिसके कारण यहाँ पर लिख दिया गया मालाबार एक्सरसाइज। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है खेल मंत्रालय ने इक्कीस वर्ष तक के लिए खेलो भारत योजना को बढ़ाया है। तो खेलो भारत योजना जो है ये क्या करता है? ये खेलो इंडिया गेम्स को <coughs> खेलो इंडिया गेम्स को कराता है, जिसमें देखिए आपका आता है Khelo India university games, Khelo India youth games और खेलो इंडिया विंटर गेम्स। तो खेलो इंडिया से रिलेटेड जितने भी गेम होते हैं वो खेलो भारत योजना करवाता है। तो इसका जो वर्ष था वह 2022 से लेकर 2023 तक था, लेकिन इसको बढ़ाकर अब 2025 से लेकर 2026 तक करा दिया गया है। तो इसका सही आंसर जो है वह होगा बी। तो इसका सही आंसर है बी दोस्तों। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्वेश्चन नंबर फाइव पर लिखा है विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2021 का विषय क्या है? विश्व मौसम विज्ञान दिवस को इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंग्लिश में कहते हैं वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे। तो वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे, डे को आयोजित कौन करता है? डब्ल्यू एम ओ। कौन आयोजित करता है दोस्तों? डब्ल्यू एम ओ। मतलब डब्ल्यू एम ओ का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? डब्ल्यू एम ओ का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड, एम मतलब मेटेरोलॉजिकल, ओ मतलब ऑर्गेनाइजेशन। तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस को ऑर्गेनाइज करने वाला होता है वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में। कहाँ पर है दोस्तों? जेनेवा में। और जेनेवा कहाँ पर है? जेनेवा है स्विट्जरलैंड में। तो इस बार विश्व मौसम विज्ञान दिवस का विषय क्या था? तो विश्व विषय जो था वह था महासागर, जलवायु और मौसम। महासागर, जलवायु और मौसम। तो इसका आंसर सही सी है दोस्तों। महासागर कहते हैं ओशियन, जलवायु और मौसम, तो ओशियन, क्लाइमेट एंड वेदर। तो इसको इंग्लिश में कहेंगे ओशियन, क्लाइमेट एंड वेदर। ये जो है सब्जेक्ट था किसका? वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे का। तो इसके बाद <coughs> विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया कब गया? ये मनाया गया तेईस मार्च को। कब मनाया गया दोस्तों? तेईस मार्च को। इसके अलावा तेईस मार्च को और भी बहुत सारी चीज़ें मनाई जाती हैं। कौन कौन सी? तेईस मार्च को शहीद दिवस भी मनाया जाता है। शहीद दिवस का, शहीद दिवस क्या होता है? देखिए दोस्तों, तेईस मार्च को क्या हुआ था? जो हमारे शहीद भगत सिंह और राजगुरु तथा सुखदेव, इन तीनों को क्या कर दिया गया था? फांसी दे दिया गया था। कहाँ पर? लाहौर सेंट्रल जेल में। लाहौर सेंट्रल जेल में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दिया गया था तेईस मार्च को। और इन्हीं की याद में शहीद दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च को। और शहीद दिवस को एक और नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है दोस्तों शहीद दिवस को? सर्वोदय दिवस के नाम से भी जाना जाता है शहीद दिवस को। और इसके अलावा फ्रेंड्स, तेईस मार्च दो हज़ार, तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को एक सौ ग्यारहवीं जयंती मनाई गई। किसकी दोस्तों? एक सौ ग्यारहवीं जयंती मनाई गई राम मनोहर लोहिया की दोस्तों। किसकी मनाई गई फ्रेंड्स? राम मनोहर लोहिया की। राम मनोहर लोहिया जो है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के अकबरपुर में हुआ था। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर 2011 लिखा है तो 2011 नहीं रहेगा, यहाँ पे कोने में लिखा है वो 2021 रहेगा, यहाँ गलती से प्रिंटिंग मिस्टेक है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन नंबर छः में, सरकार ने हाल ही में ग्यारहवीं सदी के राजा अनंतपाल अनंगपाल सेकेंड को सेकंड की विरासत को लोकप्रिय बनाने के लिए एक समिति बनाई है। वह किस वंश के राजा थे? वह जो थे वह तोमर वंश के राजा थे। तो इसका जो सही आंसर है वह है आंसर ए। अनंगपाल सेकंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमें जानना जरूरी है। अनंगपाल द्वितीय जो है वह तोमर राजवंश से संबंधित थे और इन्हें अनंगपाल तोमर के रूप में भी जाना जाता है। इन्होंने ढिल्लिकापुरी की स्थापना की थी, जो आगे चलकर दिल्ली के रूप में जाना जाने लगा। आपको बता दें कि दिल्ली में जो कुतुब मीनार है उसके निकट में एक मस्जिद है जिसका नाम है कुव्वतुल इस्लाम। उसके बगल में एक लौह स्तंभ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। लौह स्तंभ आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, कोने में कॉर्नर में एक पतला सा लंबा सा, ये जो यहाँ पर कैमरे का जो आ गया है यहीं पर है, ये रहा, यहाँ पर ये रहा फ्रेंड्स, आप देख सकते होंगे, दिख रहा आपको। ये लौह स्तंभ पे कुछ साक्ष्य अंकित किए गए हैं जिसपे अनंगपाल तोमर के बारे में भी कुछ बातें हैं। इसके अलावा आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में जब इनका राज था दिल्ली और हरियाणा पे, उस वक्त में कुछ सिक्के भी छापे गए थे जिसके उप-, जिसके, जिसके कारण पता चलता है अनंगपाल तोमर के बारे में। और अनंगपाल द्वितीय के बारे में बताया जाए तो अनंगपाल द्वितीय के बाद जो है <clears throat> Delhi और हरियाणा का जो शासक बना हुआ था पृथ्वीराज चौहान। तो पृथ्वीराज चौहान के साथ में मोहम्मद गौरी का तराइन का युद्ध हुआ था। तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज चौहान ने हरा दिया था, लेकिन तराइन के सेकंड युद्ध में क्या हुआ था, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को परास्त कर दिया और उसके बाद दिल्ली और हरियाणा पे काबिज हो गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी अनंगपाल तोमर के बारे में। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन पे लिखा है सागर सरहदी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थे? तो ये एक प्रसिद्ध थे फिल्म निर्माता। क्या थे ये? फिल्म डायरेक्टर थे। इन्होंने फिल्म डायरेक्ट की थी कौन सी? सिलसिला, जिसमें अमिताभ बच्चन और राखी, ये दोनों हीरो हीरोइन थे, एक्टर एक्ट्रेस थे। तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्म डायरेक्टर थे जिनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है national aeronautics and space administration, जिसे कहते हैं नासा। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? वाशिंगटन डीसी में। इसके चौदहवें प्रशासक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसमें चौदहवें प्रशासक के रूप में जिसे नामित किया गया है उनका नाम है बिल नेल्सन। तो बिल नेल्सन को नामित किया गया है चौदहवें प्रशासक के रूप में, या फिर आप इसे कह सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव इनको स्थापित किया गया है, इसका एडमिनिस्ट्रेटिव बनाया गया है, एडमिनिस्ट्रेटिव को चेयरमैन भी आप कह सकते हैं। तो नासा के जो एडमिनिस्ट्रेटिव बने हैं वो कौन बने हैं? Bill Nelson. क्वेश्चन नंबर नौ, वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा लेट शेख मुजीब उर रहमान को। शेख मुजीब उर रहमान कौन थे? शेख मुजीब उर रहमान जो है वह बांग्लादेश के राष्ट्रपिता हैं। कहाँ के राष्ट्रपिता हैं फ्रेंड्स? बांग्लादेश के राष्ट्रपिता। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, फादर ऑफ नेशन है कहाँ के? बांग्लादेश के। हमारे फादर ऑफ नेशन कौन है इंडिया के? वो है महात्मा गांधी। वैसे ही बांग्लादेश के राष्ट्रपिता कौन है? शेख मुजीब उर रहमान। ये बांग्लादेश के प्रथम राष्ट्रपति भी बने थे और आज के समय में जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, ये किनकी बेटी हैं? ये शेख मुजीब उर रहमान की ही बेटी हैं। तो मुजीब उर रहमान जो हैं, इनका जो मकबरा है वो कहाँ पे है? ढाका में है, जहाँ का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दौरा करने जाएंगे। ओके, और इसके अलावा 2020 का तो गांधी शांति पुरस्कार लेट शेख मुजीब उर रहमान को मिलेगा, लेकिन 2019 का जो है गांधी शांति पुरस्कार किसे मिला? वह मिला कबूस बिन सैयद उल सैद को, जो कि ओमान के पूर्व राजा थे और वो भी मर चुके हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। <coughs> सॉरी, क्वेश्चन नंबर टेन में <coughs> लिखा है किस संगठन के सदस्य, कहा गया है कि कौन सा संगठन है जिसके पूरे सदस्य जो हैं आतंकवाद निरोधी अभ्यास, आतंकवाद विरोधी अभ्यास पब्बी एंटी टेरर 2021 का अभ्यास करेंगे। तो वह संगठन कौन है जिसके सदस्य जो हैं आतंकवाद विरोधी अभ्यास पब्बी एंटी टेरर 2021 का अभ्यास करेंगे? तो वह है वह वह संगठन कौन सा है? तो वह संगठन है एस सी ओ, जिसको कहते हैं शंघाई सहयोग संगठन। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है दोस्तों? वह है बीजिंग में, जो कि चाइना में है। उसके अलावा शंघाई सहयोग संगठन के बारे में हमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेनी चाहिए। कौन कौन सी? शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी? 15 जून 2001 को शंघाई चीन में हुई थी। और इसके अलावा यहाँ पर और भी चीन जो और भी जो बातें लिखी गई हैं वह यह है कि शंघाई सहयोग की संगठन की जब स्थापना हुई थी तो उस वक्त पांच देश शामिल हुए थे। कौन कौन से? कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और तजाकिस्तान। तब उस वक्त में शंघाई सहयोग सहयोग संगठन का पूरा नाम यह नहीं था, उसका नाम था तब के समय में शंघाई पाँच। याद रखिएगा, तब के समय में वर्ष 2001 में जब शंघाई सहयोग संगठन नहीं हुआ था उस वक्त पांच देश शामिल हुए थे और उस वक्त शंघाई सहयोग संगठन को शंघाई पाँच के नाम से जाना जाता था। लेकिन जब वर्ष 2001 में पांच देशों के साथ में एक देश और जुड़ा जिसको कहते हैं उज्बेकिस्तान, तब इसका पूरा नाम पड़ा शंघाई सहयोग संगठन। इसमें भारत और पाकिस्तान भी शामिल हुए। कब? आठ और नौ जून 2017 को। तो ये जो है भारत और पाकिस्तान को सहयोग संगठन शंघाई सहयोग संगठन में आ, मेंबर का दर्जा कब मिला? जून 2017 में। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। लिखा है किस राज्य ने जानवरों के लिए भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित एंबुलेंस नेटवर्क स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर जो है वो सही है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश ने यह निर्णय लिया है। आप अगर आंध्र प्रदेश के हैं तो 108 नंबर पर डायल करिए। अगर कोई जानवर आपको जख्मी दिखाई देता है रोड पे, देखिए पहले समय में क्या होता था, कोई जानवर अगर रोड से लड़ के गिर जाता था तो बुरी तरह जख्मी हो जाता था, तो वहीं पर तड़प के दम तोड़ देता था। लेकिन आज के समय में क्या कर दिया गया है, आंध्र प्रदेश के द्वारा भारत का भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित एंबुलेंस नेटवर्क स्थापित किया गया है, जिसमें अगर अगर आपको रोड पे कोई जख्मी जानवर दिखाई देता है तो आप तुरंत एक सौ आठ नंबर पर डायल करिए, एंबुलेंस आएगी और उसको तुरंत हॉस्पिटल ले जाएगी जानवरों के। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की। इसमें लिखा है किस राज्य केंद्र प्रशासित प्रदेश ने कक्षा नौ से बारह के छात्रों के लिए एजुकेशन मेंटरिंग प्रोग्राम शुरू किया है। एजुकेशन मेंटरिंग प्रोग्राम है क्या आखिर? देखिए एजुकेशन मेंटरिंग प्रोग्राम जो है इसमें क्या होगा, इसमें जो नौ से बारह तक के छात्र जो हैं उन्हें पता नहीं रहता है कि उनको फ्यूचर में करना क्या है, तो उसके लिए उन्हें क्या करेंगे, उन्हें शिक्षा देंगे, उन्हें बतलाएंगे कि आपको क्या करना है, आपके सामने कौन से वे हैं, आप जिस वे में जाना चाहते हैं उसमें क्या स्कोप है, उसके बारे में सब कुछ चीज़ें बतलाई जाएंगी। तो यह सब चीज़ें जो हैं इसके बारे में बतलाया जाएगा यहाँ पर <coughs> एजुकेशन मेंटरिंग प्रोग्राम के तहत। तो यहाँ पर एजुकेशन मेंटरिंग प्रोग्राम जो है यह जो है कक्षा नौ से बारह तक के बच्चों के लिए होने वाला है। ओके, और यह कदम उठाया है उप मुख्यमंत्री दिल्ली के मनोज सिसोदिया ने। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? आंसर बी दिल्ली के, दिल्ली के लोगों ने या फिर दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री हैं मनोज सिसोदिया ने ये कदम उठाया है दिल्ली के नौवीं नौवीं से बारहवीं तक के छात्र के बच्चों के लिए। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। विजय हजारे ट्रॉफी 2020-2021 का खिताब किस टीम ने जीता? तो ये टीम जीता है मुंबई ने। याद रखिएगा फाइनल जो है मुंबई और उत्तर प्रदेश के बीच में हुआ था, मुंबई और यूपी के बीच में हुआ था जी। और कौन से स्टेडियम में हुआ था? वो हुआ था दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम पे। अरुण जेटली स्टेडियम का पहला नाम था फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, लेकिन आज के समय में उसका नाम कर दिया गया है अरुण जेटली स्टेडियम। तो दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में हुआ था यह मैच, जिसमें उत्तर प्रदेश को मुंबई ने बहुत बुरी तरह से परास्त कर दिया। मुंबई में इस बार मुंबई के कैप्टन थे पृथ्वी शॉ, जिन्होंने क्या किया, बहुत ही बुरी तरह से उत्तर प्रदेश को हरा दिया। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ए मुंबई। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। रक्षा मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ एक हज़ार छप्पन करोड़ रुपए की लागत से भारतीय सेना के लिए एक हज़ार तीन सौ हल्के लड़ाकू वाहनों की खरीदने के लिए अनुबंध किया है, करार किया है या फिर एग्रीमेंट किया है? तो इसमें सही आंसर जो है वह है महिंद्रा डिफेंस सिस्टम लिमिटेड। कहने का मतलब क्या है, जो हमारी रक्षा मंत्रालय है वह एक हज़ार छप्पन रुपये के एक हज़ार छप्पन करोड़ रुपए जो है यह इसका एग्रीमेंट करा है महिंद्रा डिफेंस सिस्टम लिमिटेड के साथ में। और महिंद्रा डिफेंस सिस्टम इस बात से एग्रीमेंट किया है कि एक हज़ार तीन सौ लड़ाकू हल्के लड़ाकू विमान हल्के लड़ाकू विमान जो है वह हमारे आ, <coughs> सेना को, भारतीय सेना को देगी महिंद्रा डिफेंस सिस्टम लिमिटेड। तो इसका सही आंसर कौन सा हो गया? सही आंसर हो गया डी। अब आगे चलते हैं। यहाँ पे लिखा है दिल्ली सरकार ने शराब पीने की कानूनी उम्र को 25 वर्ष से घटाकर कितने वर्ष कर दी है। इसका मतलब दिल्ली में पहले कोई युवक जो है अगर शराब पी सकता है तो उसके लिए आयु सीमा तय की गई थी 25 वर्ष, लेकिन उसको घटाकर अब कर दी गई है 21 वर्ष। मतलब अगर आप 21 वर्ष के हैं और दिल्ली में रहते हैं तो आप शरीफ शराब खरीद सकते हैं और उसे पी सकते हैं कानूनी तौर पर। यह भी करा है हमारे दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। आरबीआई ने किसकी अध्यक्षता में बैंकिंग आवेदनों के मूल्यांकन के लिए एक स्थायी सलाहकार समिति का गठन किया है? देखिए इसमें क्या होगा, इसमें यह होने वाला है कि आरबीआई की आरबीआई की किसकी अध्यक्षता में क्या किया गया है। देखिए हुआ यह है कि जो बैंक हैं, जैसे कि लघु वित्त बैंक है या फिर यूनिवर्सल बैंक है, इन सब के इन सब के एप्लीकेशन जो होते हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए समिति बिठाई गई है और उस कमेटी के जो चेयरमैन होंगे वो आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर होंगे जिनका नाम है श्यामला गोपीनाथ। तो ये क्वेश्चन का आंसर कौन है? सी। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सी का। विटसन रीफ नाम का एक आइलैंड है जो हाल ही में खबरों में था, वह किस जगह पर स्थित है? देखिए क्या है, जो विटसन रीफ है वो फिलीपाइंस फिलीपाइंस की जगह जगह है, लेकिन चीन क्या कर रहा है, वह बोल रहा है कि ये जो है ये हमारे एरिया का ज़मीन है, जिसके कारण वो क्या कर रहा है, उसको हथियाने की कोशिश कर रहा है। इसके नाते उसने क्या किया है, विटसन रीफ पर अपनी सेना भेज दी है। तो फिलीपाइंस ने भी क्या कर दिया, वहाँ पर अपनी एयरफोर्स तैनात कर दी है। तो विटसन रीफ जो है उसको चीन क्या कर रहा है, हथियाने की कोशिश कर रहा है। और विटसन रीफ कहाँ पर है दोस्तों, वह है दक्षिण चीन सागर में, साउथ चाइना सी में। तो इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, क्वेश्चन विकल्प ए, ऑप्शन ए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे, लास्ट क्वेश्चन। किस राज्य ने भारत का पहला किसान उत्पादक संगठन केंद्रीय शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है? तो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में ही बता दिया दोस्तों, शक्ति पोर्टल जो है वो कहाँ, कौन से देश में, कौन से राज्य में लॉन्च किया गया है? तो लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया है शक्ति पोर्टल। वह किसान किसान कल्याण मिशन से संबंधित ये शक्ति पोर्टल है। तो ये रहा 24 मार्च का करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ कि आपको लेक्चर पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो please like share and subscribe करें। मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड।